हाँ जी, चलें। सभी को नमस्कार। जब भी डिस्कशन पीक पे पहुंचता है तभी टी टाइम हो जाता है। हाँ जी, ब्रेक के जस्ट पहले हम किसी अच्छे पॉइंट पे पहुंचे थे और एक दो लोगों ने शेयरिंग की थी, तो एक दो लोगों की शेयरिंग और हो जाए फिर आगे बढ़ते हैं। ब्रेक के पहले जितनी चर्चा हम लोगों ने की उससे क्या क्लैरिटी आप तक पहुंची? क्लैरिटी ऑफ मैरिज, क्या लिखा? Purpose of Clarity Of Purpose. तो Clarity Of Purpose मैरिज ही नहीं है, Clarity Of Purpose ह्यूमन बीइंग को लेकर कंप्लीट है, केवल वो मैरिज की अकेले से क्लैरिटी नहीं है। आदमी का क्लैरिटी हो जाए तो सारी क्लैरिटी हो जाएगी। हाँ जी बोलिए, और कोई शेयरिंग? ब्रेक के पहले जो भी चर्चा किया उसमें से आपके काम का क्या निकला?
मेरी पहली जिम्मेदारी अ, मुझे अपने मेरी पहली जिम्मेदारी मुझे म- मुझे अपने आप खुश रखने की है, क्योंकि अगर मेरे पास जो है वही मैं बांट सकती हूँ तो मैं खुश रहती हूँ, तो मैं दूसरों को खुशी दे सकती हूँ।
माइक थोड़ा ऑन। हाँ। मतलब एक एक चीज पे हमारा ध्यान चला जाता है ना, इसको थोड़ा सा अपने में ऑब्जर्वेशन लेके देखो कि मेरे खुश, मेरे खुश रहने की जिम्मेदारी अभी मैंने कहाँ डिस्ट्रीब्यूट कर रखी है, कहाँ कहाँ कर रखी है, अभी बोल के देखो उसको, कहाँ कहाँ कर रखी है। मैं खुश रहूं इसके लिए मैंने जिम्मेदारी कहाँ कहाँ रखी हुई है, बोल सकते हैं? माइक। उससे हमारा हाल पता चलेगा कि जिंदगी हमने कहाँ कहाँ गिरवी रखी हुई है।
अप, अपने आप अपने आप जो है हमारे उसके पास से और सामा अ, सुविधा में।
हाँ, अभी एक तो मैंने अपने खुश होने की जिम्मेदारी सामान पे रखी हुई है, दूसरा सुविधा पे रखी हुई है, फिर कहीं देवी देवता के पास गिरवी रखी हुई है, है ना, और अपने आसपास के जितने लोग हैं कुछ कुछ उनके हिस्से में डाली हुई है।
हाँ। और अपने आप जो होते हैं रिलेटिव्स में,
और मैं क्या करूंगा?
कुछ नहीं,
मैं बैठ के दुखी होने का इंतजार करूंगा। लगभग अभी स्थिति यह है, जैसे दो लाइन में बोलता हूं, करके सुखी होना या सुखी होके करना, करके सुखी होना या सुखी होके करना, दोनों में क्या अंतर है?
सुखी होके करना।
बोलो, आपके पास माइक है।
दोनों में क्या अंतर है?
करके सुखी करके सुखी रहेंगे, कर करके सुख मतलब सुखी होके करेंगे तो कोई भी काम है वो हमें ज़्यादा।
पहले दोनों में अंतर बताओ, क्या अंतर है? करके सुखी हो, सुखी होके करना या करके सुखी होना?
करके सुखी होने में हम रिजल्ट पर डिपेंडेंट है, करने के बाद मुझे खुशी मिलेगी ऐसा, और सुखी होके करना है उसमें मैं पहले से ही वो काम करने के लिए एग्री हूँ। खुश सुखी होके करना।
दोनों में से कौन सा ठीक है? सुखी होके करना। और अभी हम कैसा जीते हैं?
हम्म। करने के बाद खुशी रहने हाँ।
करके सुखी हो रहे ये हमारी प्रॉब्लम है। तो करके सुखी होने का मतलब है जिंदा रहने के धरातल पे इंद्रियों से और रूप बल धन पद से सुखी होने का प्रयास करना। और सुखी होके करने का मतलब है क्यों जीना है, कैसे जीना है, कि समझ अपने पास होना, उससे मेरे भाव और विचार में स्टेबिलिटी होना, उससे मेरा खुश रहना, खुश रह के फिर मैं कुछ करता हूँ, जो करता हूँ ठीक ही करता हूँ। तो ये शिफ्ट होना है, बार बार इसको शिफ्ट करना है। बढ़िया, आप कुछ कह रहे थे।
भैया हम अभी तक ऐसे जी रहे थे कि कोई सामान मिल गया, हमारे पास एक गाड़ी, बंगला ये सब है तो हमारे पास सुविधा है, इससे हमें सोशल मतलब जो भी सोशल नेटवर्क है उसमें हमको सम्मान मिलेगा।
हाँ।
हमने अभी तक दायरा यहाँ तक ही बना के रखा था कि हमारा सम्मान हमें ये सब मटीरियलिस्टिक चीज़ों में से ही मिलेगा, जिसकी वजह से हमें कभी वो सम्मान मिला नहीं है।
जबकि जबकि जैसे जैसे आपसे पूछा कि आप किन किन लोगों का दिल से सम्मान करते हो, तो आपने एक भी ऐसे आदमी का नाम नहीं लिया जिसकी कार की वजह से आप उसका सम्मान करते हो, जिसकी शक्ल की वजह से आप उसका सम्मान करते हो, जिसके कपड़े की वजह से आप उसका सम्मान करते हो, जिसके मकान की वजह से आप उसका सम्मान करते हो। हमारा इतना भी सेल्फ ऑब्जर्वेशन नहीं है। जब मैं किसी का सम्मान फिजिकल आधार पे नहीं करता तो कोई मेरा सम्मान क्यों करेगा? क्यों मैं इस चक्कर में पड़ा हूं? हाँ, आप अच्छा कपड़ा पहनो, आप अच्छे, जो भी आपको ठीक लगता हो करो, लेकिन ये आपके सम्मान का आधार नहीं है। कितना एफर्ट हमारा इसमें लगता है, है ना? वो सारी एनर्जी लिबरेट होगी और वो सारी एनर्जी आपकी हस्बैंड वाइफ के बीच में बटेगी, वो आपकी फैमिली के बीच में बटेगी। अभी तो सारी एनर्जी ड्रेन हो गई। अब सूखा आदमी, निचोड़ा हुआ आदमी क्या दूसरे को सुख देगा, है ना? वो ऐसे ही बेचारा खाली है। प्यार से भरा हुआ आदमी ना सुख देगा।
हमें जहाँ पे एफर्ट्स लगाने चाहिए ना, वहाँ पे नहीं लगाते।
हाँ, हम बहुत एफर्ट लगा रहे हैं ताकि कोई कसर ना रह जाए मेरे दुखी होने में। मैं संकल्पित हूं, मैं दुखी होकर रहूंगा और मैं इसमें सफल हो जाता हूं। हम एक ही काम के लिए सेल्फ रिलायंट हैं, उसके लिए दूसरे की जरूरत ही नहीं है। दुखी होने के लिए हम सेल्फ रिलायंट हैं। धन्यवाद, शुभकामनाएं। हाँ जी, पीछे एक माइक।
मैंने थोड़ा आज सुबह का डिस्कशन और सब कुछ लाइक कनेक्ट किया। जैसे आज जो अपन सुबह बात कर रहे थे कैंसरस सेल की, तो अभी जो अपन कई बार सुनते भी हैं कि जो पहले के अपने लाइक पुरखज हैं वो खुश रहते थे, साधारण जीवन जीते थे, अब हर जगह अनहैप्पीनेस है, डिससेटिस्फैक्शन है।
बहुत बढ़िया,
तो वो समझ आ रहा है कि अभी कैंसर बीमारी अपने ज़िंदगी में ही आ गई है, क्योंकि स्कूल में हम भाग रहे हैं मार्क्स के लिए, बाद में भाग रहे हैं पैसे के लिए, किसी ने सिखाया ही नहीं है फुलफिलमेंट के बारे में। तो अभी अपने कैंसर अपने लाइफ में फैल गया जो अपने को दिखता ही नहीं है, और उसी के पीछे भाग दौड़ में सामान से कुछ दिन का मिलता है एक वो सम्मान कह लो या आप खुशी बोल लो, बट आपको जो एक्चुअल सम्मान चाहिए, जो आपको एक्चुअल प्यार चाहिए, वो सब आपको नहीं मिलता उससे, जो कहीं ना कहीं खो गया है। वही ढूंढना एक चैलेंज है अभी।
बहुत बढ़िया। तो खुशियां बाओ पाओ और खुशियां बांटो। और देखो ये इतना बड़ा ग्रुप कम से कम कल तक, मैंने कहा ना, जब हम चले थे तो हम सालों अकेले थे, ना हमारे पास दर्शन था, ना हमारे पास फाइनेंशियल सपोर्ट थी, ना हमारे पास फैमिली सपोर्ट थी, कुछ नहीं था। आज आप जब चलना शुरू किए हो तो सौ फैमिलीज आपके साथ, साल भर में दुनिया बदल सकती है आपकी। किसी भी आदमी की दुनिया उसकी चार पांच फैमिलीज के साथ में जुड़ी होती है। भाई आप कोर में उन फैमिलीज का नाम लिखो जिनकी, जिनके, जिनकी, जिनसे आपका, जिनसे आपकी फैमिली प्रभावित होती है, तो गिन के पांच छह फैमिली होती है। तो हमने पाया कि यदि उन पांच छह फैमिलीज का वातावरण बदल जाता है, आपकी दुनिया बदल जाती है। किसको दिखाना है? तो मुश्किल नहीं है, बहुत आसान काम है, जिंदगी बहुत आसान है, आराम का काम है। हम कितने उपयोगी हो सकते हैं, हम कितने प्रोडक्टिव हो सकते हैं, इसका अनुमान अभी हमको नहीं है। मैं फिर से इस बात को शेयर कर रहा हूँ। देखो, मैं आपसे शेयर कर रहा था कि नाइन टेंथ में थे तब सोचते थे एजुकेशन ठीक हो जाए तो सब कुछ ठीक हो जाए। फिर पता चला ये एजुकेशन ही अपने आप में कबाड़ा है। फिर पता चला कि कुछ करना पड़ेगा तो समाज में कुछ बनना पड़ेगा। एक समय सोचते थे कि आईएएस होंगे तो ही कोई सुनेगा, है ना। फिर पता चला कि पैसा होता है तो कोई सुनता है, पद होता है तो कोई सुनता है। अब समझ में आया, समझ होता है तो कोई सुनता है। पैसे की, पद की औकात बहुत छोटी है आदमी के सामने। हमारे पास कोई धन नहीं है, कोई पद नहीं है, फिर भी हम कुछ राज्यों की एजुकेशन को प्रभावित करते हैं और एजुकेशन बदल रही है, समाज बदल रहे हैं। कोई पद नहीं है, कोई धन नहीं। कितना आराम का काम। तो आदमी, आदमी होना अपने आप में कोई बहुत बड़ी चीज है, बाकी कोई चीज की आवश्यकता नहीं है, केवल अपने आदमी होने को समझने की जरूरत है। हाँ जी, और बोलिए, चलो आगे चलते हैं।
एक छोटा सा डिफरेंस है, वो और आपके सामने शेयर कर दूँ। देखो, शेयर करने के लिए बहुत कुछ है, लेकिन सीमित समय में जितनी बात हो जाए। यदि देखें तो दो तरह की चीज़ें हैं। एक तरह की चीज़ें वो हैं जो शरीर की ज़रूरत है, जिसको हम कह रहे हैं कि रोटी, कपड़ा और मकान है। एक तरह की ज़रूरतें ये हैं, एक तरह की ज़रूरत ये है। इन दोनों में क्या अंतर है? जो लोग पहली बार शिविर कर रहे हैं, विशेष रूप से उनसे बात हो रही है। रोटी, कपड़ा, मकान और विश्वास, सम्मान, सुख, शांति, दोनों में कोई अंतर है या एक ही टाइप की चीज़ है ये? हाँ जी, दोनों में कोई अंतर है कि एक ही टाइप की चीज़ है? एक ही टाइप की चीज़ है, दोनों अलग अलग है। तो बोलो क्या अलग अलग है? माइक लो, माइक लो। हाँ जी, दोनों अलग अलग है। कैसे दोनों अलग अलग है?
सर रोटी कपड़ा मकान शायद अ, मांगने पे मिल जाए। जैसे आप किसी से रोटी मांगोगे खाना मांगोगे तो कोई दे देगा या पनाह मांगोगे तो कोई दे देगा। बट विश्वास सम्मान और अ, सुख खुशी जो है वो मांगने पे नहीं मिलती है।
हाँ, अर्जित करना होता है। अच्छी बात है, एक डिफरेंस आपने अच्छा बताया। और बोलिए, और क्या बोल सकते हैं? तब तक बाकी लोग लिखते रहिए, बोलते रहिए। माइक मंगा लीजिए। हाँ जी,
रोटी कपड़ा और मकान हम फिजिकल फॉर्म में देख सकते हैं मतलब हो सकते हैं।
तो इसको देख सकते हैं, वो महसूस कर सकते हैं।
हाँ और उसको महसूस कर सकते हैं।
बहुत बढ़िया, गुड। और क्या बोलेंगे? हाँ,
रोटी कपड़ा और मकान बाहर से मिलता है और विकास सम्मान सुख शांति अपने आप से अं, अंदर भीतर से मिलता है। अपनी जो नव चेतना होती है उनमें से मिलता है।
गुड गुड, बहुत बढ़िया। और और
रोटी कपड़ा और मकान है वो हर एक चीज़ सीमित है। और ये जो विश्वास सम्मान सुख शांति अगर अंदर से आए तो वो इन्फिनिटिव है।
रोटी कपड़ा मकान सीमित है, विश्वास सम्मान स्नेह भाव जो है असीमित है। गुड। और और क्या हो सकता है? हाँ जी, हाँ बोलो बोलो, कहाँ हो?
हेलो। यहाँ पर सर अ, पहले के ज़माने में ये रोटी कपड़ा मकान सब कुछ सिंपल होता था, दिखावे के लिए नहीं होता था।
हाँ
तब लाइफ भी सिंपल थी और अच्छा था, लेकिन आज उसमें काफ़ी सारा दिखावा हो गया है। सो जैसे हम हर संडे हमें बाहर जाना है, अपना मकान भी ऐसा बहुत हाई फाई होना चाहिए। सो सिंपल लिविंग था, इसलिए तब थिंकिंग भी काफ़ी अच्छा था। लेकिन आज वो जो बोलते हैं हाई फाई लिविंग हो गया, लेकिन थिंकिंग जितना होना चाहिए उतना हाई फाई जो बेहतर सम्मान या जो सारी चीज़ें होनी चाहिए वैसे अपडेट नहीं हुआ है।
सो, जैसे जैसे दिन ब दिन लाइफस्टाइल अपनी हाई होती जा रही है, वैसे अपनी लाइफ भी कॉम्प्लेक्स होती जा रही है, जो एक्चुअली में नहीं होना चाहिए था।
हम्म। हाँ, तो आपका कहना है कि कॉम्प्लिकेटेड होता गया पहले से।
क्या?
जी बढ़िया, ठीक है, अच्छा ऑब्जर्वेशन है। हाँ
रोटी कपड़ा और मकान पैसों से खरीदा जा सकता है।
गुड, इसको हम खरीद सकते हैं और इसको, इसका क्या करेंगे?
उसको खरीद नहीं सकते, वो अपने अपने आप की चीज़ है, मतलब हमें कुछ करना होगा, पैसों से नहीं होगा वो।
वो कैसे आएगा?
वो हमारे व्यक्तित्व से आएगा, हम कैसे इंसान हैं उससे हमें
व्यक्तित्व से कैसे आएगा?
मतलब
व्यक्तित्व तुम्हें कहाँ से आ जाएगा?
मतलब पहले तो हम खुद को खुद में विश्वास रखना पड़ेगा,
कैसे आएगा? विश्वास कहाँ से आएगा?
स्वीकृति से।
स्वीकृति कहाँ से आएगी? देखो, आपको एक अच्छा गेम सिखा देता हूँ। क्या है कि एक बार ऐसे तो वो एक दो घंटे के लिए कोई बोलने बुलाता है ना, तो नॉर्मली हम लोग नहीं जाते, है ना। तो एक बार एक लॉयंस क्लब वाले थे, तो उन्होंने बहुत जिद किया कि हमारे यहाँ बच्चे आए हैं, आप कुछ बोलो। तो मैंने हाँ कर लिया। बोले क्या चीज़ पे बोलोगे? मैं क्यों पे बोलेंगे। बोले ये क्या होता है? बोले बच्चे कहाँ समझेंगे ये सब फिलोसॉफिक बातें। मैं कहा आप भी बैठना और देखना कैसे समझते हैं। तो बच्चों को ये समझाना था कि मानव जो कुछ भी करता है सुख की तलाश में करता है। इतनी बात तो अपन ने समझी। तो ये बच्चों के साथ कैसे करना है? तो बच्चे आके बैठे, तो मैं कहा चलो गेम खेलेंगे, ठीक है। तो अभी आपके साथ गेम खेलते हैं। जो लोग पहली बार शिविर कर रहे हैं, आप पहली बार कर रहे हो? कोई कोई लोग ऐसे लग, मेरे को लगता है जैसे पहले से बैठे पुराने हैं। तो चलो आप, आपसे शुरू करते हैं, आपके पास माइक है, ठीक है। घड़ी पहने हो, घड़ी क्यों पहने हो? माइक पकड़ के रखो।
हाँ, टाइम देखने के लिए
टाइम क्यों देखना है?
पता चलेगा शेड्यूल के कब क्या,
क्यों पता चलाना है?
क्योंकि एक
बाजू में पास कर दो। क्यों पता चलाना है टाइम का? भाई सारी इवेंट्स का क्यों पता करना है?
ताकि हम टाइम के हिसाब से हम अपने आगे के काम प्लान कर सकते हैं, शेड्यूल।
आगे के काम क्यों करने हैं?
अरे तो कोई मुश्किल काम थोड़ी है।
मतलब सारे काम टाइम टू टाइम हो तो अच्छा है।
सारे काम टाइम से टाइम हो जाएं, इससे अपने को क्या मिलेगा? ऐसा क्यों करना चाहते हैं? टाइम से क्यों करना चाहते हैं? लेट कर लें।
मतलब अभी तक जितना सीखने में आया है उसका इतना ही सीखने में आया कि काम टाइम से टाइम होना चाहिए, जहाँ पे भी सीखने का।
तो मान लो टाइम से हो गया तो अपने क्या मिलेगा?
सुख शांति।
है?
सुख शांति।
ठीक है, जैसे हम पेन यूज करते हैं तो पेन क्यों चाहिए?
लिखने के लिए।
लिखना क्यों है?
याद रहे, पढ़।
याद क्यों करना है? ये थोड़ा माइक यूज, यूज तो नहीं है माइक। <laughs> हाँ जी, किसी और को पकड़ाओ। हाँ जी, उस उधर पकड़ाओ, कोई भी पकड़ लो तो काम तो ऐसे ही चलता है। हम्म, से पेन क्यों,
यस सर। लिखने के लिए।
लिखना क्यों,
मन में क्या चल रहा है वो चीज़ लिखने पे ज़्यादा समझ में आती है,
समझना क्यों,
क्योंकि हम एक कंक्लूजन पे पहुंच सके।
कंक्लूजन क्यों,
कंक्लूजन से आइडिया मिलता है कि हमें क्या करना है।
आइडिया क्यों,
आइडिया मिलने से हमें अ, एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि हमारे दिमाग में क्या चल रहा था।
क्लियर क्यों करना है,
क्लैरिटी मिलने से अ, चीज़ें शॉर्टेड हो जाती है।
सॉर्टेड क्यों करना है,
शॉर्टेड करने से लाइफ में क्या करना है वो चीज़ पता चलती है।
पता चलने से क्या हो जाता है,
अ, पता चलने से उस अ, राह पे आगे चल सकते हैं।
आगे चलने से क्या हो जाता है,
जो जीवन का मकसद है वही चीज़ प्राप्त कर सकते हैं।
मकसद प्राप्त करने से क्या हो जाता है।
अ, सुख मिलता है। <laughs> यही चीज़ है।
ठीक है, खाना क्यों खाती हो,
हाँ, शरीर की रिक्वायरमेंट है।
रिक्वायरमेंट क्यों पूरा करना है,
ये अस्तित्व जैसे हमने दो चीज़ें करी थी कि हमें पहले अपने आप को जिंदा रहने के लिए रिक्वायरमेंट पूरी, जिंदा रहने से हमें फिजिकल नीड कंप्लीट होने पे हम नेक्स्ट स्टेप आगे जी, अ, जीने की डायरेक्शन में बढ़ सकते हैं।
जिंदा क्यों रहना है, जीना क्यों है,
अ, जो हम यहाँ पे आए हैं इस पृथ्वी पे, उसका एक ही मकसद हमने अभी क्यों और कहाँ में ढूंढा, तो यही रीजन हो सकता है।
मकसद पूरा करने से क्या होगा?
शांति मिलती है।
ठीक है?
जीने हाँ એટલે इन शॉर्ट लास्ट में हम सुख और शांति पे पहुंच पाते हैं।
ये शिविर क्यों कर रहे हैं?
हाँ, सुख और शांति को पाने के लिए।
झंझट झंझट खत्म करो। रिकॉर्डिंग क्यों कर रहे हैं? उसको मत बोलो, छोड़ के भाग जाएगा। उसको मत बोलो, आप आंसर दो। आपने माइक पकड़ा, आप बोलो। रिकॉर्डिंग क्यों कर रहे हैं?
ताकि ये आगे हम दूसरे मानव को सुना सकें या
दूसरे मानव को क्यों सुनाना है?
आ, क्योंकि सबको सुखपूर्वक जीना है और हमें जीना है तो उनको भी
शॉर्टकट मार दिया।
पैसे मिलेंगे।
तो आप कहीं से भी शुरू करो, कुछ से भी, ऐसे कॉपी पेन लेके बैठे हो, है ना? कोई भी, किसके पास माइक है?
ये रहा सर।
है? आप कहाँ हो?
यहाँ पे
हाँ ठीक है, कॉपी पेन क्यों है?
लिखने के लिए।
लिखना क्यों है?
आ, याद रहे उसके लिए।
याद क्यों रखना है?
रेफर कर सके वापस उसको।
रेफर क्यों करना है?
आ, उसको पाने के लिए जो जो सोचते हैं उसको उस चीज को।
जो सोचते हैं उसको क्यों पाते हैं?
क्योंकि सुखी सुखी रहना चाहते हैं ना। <laughs> एंड तो वही है।
आप कुछ भी कर लो, कहीं से भी शुरू करो, कहीं से भी शुरू करो।
हाँ। हम्म।
जैसे आप एक जॉब करते हो, मान लो, जॉब क्यों करते हैं?
हम्म। हाँ। सुख शांति के लिए।
ये तो पहले ही शॉर्टकट में सरेंडर। चलो, शादी क्यों करते हैं? अभी
<laughs> वही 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 उसी सुख शांति के लिए करते हैं।
बच्चे क्यों करते हैं?
आ, आगे जीवन बढ़ाने के लिए।
आगे जीवन क्यों बढ़ाना है?
आइडियल रोल मॉडल के लिए देने के सुख शांति के लिए।
रोल मॉडल क्यों बनना है? तो ये आप क्लास टू के बच्चों से भी बात करोगे ना तो यही आंसर आ जाता है। थोड़ा टाइम देना पड़ता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जिन चीज़ों को हम ये मान रहे हैं कि ये बहुत बड़ा ज्ञान है, ये कोई बहुत बड़ी बात है, ऐसा कुछ नहीं है। जो आदमी के जीने के लिए उसकी ज़रूरत है वो सब उसके लिए सरल है, सहज है। तो ज्ञान हमेशा सरल है, सहज है। हमारी कॉम्प्लिकेशन ये है कि जो भाई ने कहा कि हमने हमने सही पता ना होने की वजह से ज़िंदगी को इतना कॉम्प्लिकेटेड बनाया है कि जो सरल है वो भी हमको कॉम्प्लिकेटेड लगता है।
ज़िंदगी बहुत आराम का काम है, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है, है ना। आपस में जीना भी बहुत आराम का काम है, इसमें कुछ भी कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। हाँ, हमने ना समझने की वजह से उसको कॉम्प्लिकेटेड बना दिया है। इतने साल का प्रैक्टिस जो हमने सामान से सम्मान की तलाश में किया है, इतने लोगों को घायल किया है, इतने लोगों से घायल हुए हैं, ये जो घायल किया है, घायल हुए हैं, वो जो इतना दबाव है वो हमको तंग करता है। समझना हमेशा आराम का काम है, ज़्यादा जूझ हम वहां रहे होते। चलिए, तो आपने कहा कि भौतिक सामान को लेके आपने कहा, मैं इस पे थोड़ी शेयरिंग करना चाहता हूँ, फिर बात करेंगे। कॉमर्स से कौन कौन है? कॉमर्स, कॉमर्स वाले नहीं, फ्रेश नए लोग जो पहली बार शिविर कर रहे हैं। तुम पहली बार कर रहे हो शिविर? पहली बार कर रहे हो? इनको माइक दे दो। चलो इस बार चेंज कर देते हैं, बिटिया को, इनमें इनमें से किसी को दे दो, इन दोनों में से किसी को दे दो। गाड़ी चलाती हो? ठीक, थोड़ी सी बात करते हैं। कौन सी गाड़ी?
डिज़ायर।
डिजायर। पेट्रोल वाली है कि डीजल वाली है?
डीजल वाली।
डीजल वाली। तो आजकल डीजल का रेट क्या है?
एटी नाइन समथिंग।
एटी नाइन, नाइन्टी मान लेते हैं, राउंड फिगर।
ठीक है। हम्म।
तो एक लीटर पेट्रोल डालते हो तो कितना पैसा देते हो?
एक लीटर का
एक लीटर के लिए कितना रुपया देते हो?
एटी नाइन
एक लीटर नाइन्टी।
नाइन्टी। हाँ।
तो थोड़ा सा सोच के देखें, ये नाइन्टी में से एक्चुअली डीजल के लिए कितना पैसा देते हो? नाइन्टी रुपीज में से एक्चुअली, क्योंकि तुम तो कॉमर्स पढ़ी हुई हो ना, तो एक्चुअली नाइन्टी रुपीज में से डीजल के लिए हम कितना पैसा देते हैं?
हम्म हम्म। हाँ हाँ। एक्चुअल डीजल के लिए नाइन्टी रुपीज़ ही देते हैं। पे तो हम नाइन्टी रुपीज़ ही करते हैं।
पे तो हम नाइन्टी करते हैं, लेकिन नाइन्टी रुपीज में से एक्चुअली डीजल के लिए कितना दिया और बाकी चीजें कहीं और चली गई?
यस। अच्छा, अराउंड फोर्टी, थर्टी, फोर्टी।
फोर्टी, थर्टी, फोर्टी, क्या माइनस कर दिया?
हाँ।
Taxes,
transportation charges, taxes और वगैरह जो उन्होंने ऐड किया है।
taxes minus कर दिया। तो टैक्सेस माइनस कर दिए, तो एक्चुअली पेट्रोल के लिए तो हमने फिफ्टी रुपीज़ दिए मान लीजिए, फोर्टी रुपीज़ टैक्सेस बाहर कर दिया, ठीक हो गया।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ। हाँ।
तो इस फिफ्टी रुपीज़ में से एक्चुअली पेट्रोल के लिए कितना दिया और कुछ माइनस कर सकते?
उनका प्रॉफिट।
प्रॉफिट मान लीजिए बीस रुपया प्रॉफिट, तीस रुपया बचा, तो तीस रुपये में से एक्चुअली पेट्रोल के लिए कितना पैसा दिया?
यस। यस। हाँ।
थर्टी।
थर्टी थर्टी में से और कुछ माइनस कर सकते?
और कुछ अ, उनका एक्सपेंस जो रहता है जैसे कि सैलरी है जो वो डीजल भरने वालों की वो साफ्ट का सॉरी स्टाफ का जो खर्चा रहता है इलेक्ट्रिसिटी का जो कुछ भी है वो सब माइनस कर देते हैं।
ट्रांसपोर्टेशन हाँ स्टाफ का, है ना? वो माइनस कर दिया।
हाँ।
कितना माइनस कर दें?
फिफ्टीन।
फिफ्टीन तो फिफ्टीन बचा।
यस।
तो फिफ्टीन में से एक्चुअली डीजल का कॉस्ट क्या है?
मिसलेनियस माइनस कर देते हैं।
है? मिसलेनियस चलो मिसलेनियस पाँच और माइनस कर दो।
यस टेन रुपीज
दस दस बचा। दस में से एक्चुअली डीजल के लिए कितना माइनस
टेन
है?
टेन
टेन तो हो गया।
हम्म।
एक्चुअली डीजल के लिए कितना दिया?
एक्चुअली डीजल का नाइन्टी दिया ना।
अच्छा फिर नाइन्टी हाँ जी कैंडिडेट बदल देते। कोई दूसरा कैंडिडेट दो। हाँ जी, पीछे दो पीछे दो। हाँ जी, पहली बार शिविर कर रहे हैं ना? फ़र्स्ट टाइम कर रहे हैं? हाँ।
I think मैं आपका पॉइंट समझ गया कि डीजल का कॉस्ट ज़ीरो है, बाकी सब ऐड होता गया है उसको निकालने के लिए, लाने के लिए, टैक्स के लिए वगैरह वगैरह।
जिस कुएँ से डीजल निकाला, उसमें हमने वापस क्या डाला? कुछ नहीं डाला। तो फिर ये नब्बे रुपया किसकी जेब में गया? ये नब्बे रुपया किसकी जेब में गया? तो कुएँ से डीजल निकालने से लेके उसको ट्रांसपोर्ट करना, साफ़ करना और वापस डीजल पेट्रोल पंप वाले तक पहुंचाना और हमारे घर तक पहुंचा। तो बेसिकली ये नाइन्टी रुपीज़ हमने डीजल के लिए दिए कि डीजल को निकाल के साफ़ करके हम तक पहुँचने में जितने मानव लगे हैं, मानव श्रम का पैसा दिया कि डीजल का पैसा दिया? ये बात पहुँच रही है ना? तो पता चला कि डीजल के लिए हम कुछ भी पे नहीं कर रहे हैं, डीजल हमको फ्री ऑफ़ कॉस्ट मिल रहा है। नाइन्टी रुपीज डीजल को निकालने में, साफ करने में, ट्रांसपोर्ट करने में, प्रॉफिट में, टैक्सेस में, कुल मिला के मानव को दिए ताकि उस सभी मानव का घर चलता रहे या वो देश समाज के काम कुछ आ जाता है। तो इस तरह से हमने ये पाया कि डीजल हमको फ्री ऑफ़ कॉस्ट मिला, डीजल के लिए हमने कुछ भी पे नहीं किया है।
तो संसार के सारे लोग जितना भी डीजल फूंकते हैं, यूज करते हैं, उसका कुछ भी पे करते हैं? डीजल का कुछ पे नहीं करते, वो फ्री ऑफ कॉस्ट मिला है। केवल डीजल को निकालने में, प्रोसेस करने में जो मानव श्रम लगा है, लेबर जो लगा है, या प्रॉफिट भी अल्टीमेटली मानव ही यूज करता है, उसके लिए हमने नब्बे रुपये दिया। अब कोई दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं। क्या लें? हम ये इलेक्ट्रिसिटी यूज कर रहे हैं। इलेक्ट्रिसिटी का मतलब है दस रुपया पर यूनिट। तो दस रुपया पर यूनिट यदि मैं इलेक्ट्रिसिटी के लिए पे करता हूं, तो एक्चुअली मैंने इलेक्ट्रिसिटी के लिए क्या पे किया है, कौन बताएगा?
सेम लॉजिक है, कुछ नहीं होगा।
कैसे?
क्योंकि क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी जहाँ से उत्पन्न होती है वो शायद कोयला है या नेचुरल रिसोर्स है। सो हम प्रोड्यूस तो नेचुरल रिसोर्सेज से ही करते हैं, वो available free of cost in nature.
है ना?
उसको प्रोसेस करने का कॉस्ट हम तक पहुंचता है तब वो दस रुपए प्रति यूनिट हो जाता है।
यदि बिजली थर्मल पावर प्लांट से आ रही है और पानी और कोयला हम उसके लिए यूज कर रहे हैं, तो जितना पानी और कोयला एक यूनिट बिजली के लिए इस्तेमाल हुआ, उस कोयले और पानी के लिए हमने कुछ नहीं दिया।
तो कोल, यस,
उसके लिए जो लोग लगे हैं कोयले को निकालने में, पानी को यूज करने में, है ना,
लो, यस, यस, फिर जो लो ट्रांसपोर्ट करने के लिए लगे हैं
तो दस रुपया पर यूनिट बिजली का कॉस्ट है या एक यूनिट बिजली बनाने के लिए लगा मानव श्रम है,
वही लेबर।
लेबर है। तो बेसिकली बिजली फ्री ऑफ कॉस्ट है यदि सही अर्थों में देखें तो दस रुपया पर यूनिट हमने मानव श्रम के लिए दिया।
यस, यस, यस।
ये ठीक है, ये भी ठीक। और चलते हैं, बहुत सारी गाड़ियां आप लोग लेके आए हो, तो एक गाड़ी हमने खरीदी पच्चीस लाख की। अब खरीदनी है तो इससे कम क्या खरीदे? पच्चीस लाख की गाड़ी में से, गाड़ी में जो एल्यूमिनियम, लोहा, रबर यूज हुआ है, उसके लिए हमने कितना पे किया है? तो पच्चीस लाख रुपया किसको दिया? तो जमीन से मटेरियल निकाल के साफ करके कार में कन्वर्ट करने में जितने लोग लगे, तो पच्चीस लाख रुपया उनका घर चलता है, उनको हमने दिया। तो कार में जो भी लोहा, रबर, एल्यूमिनियम, जो भी कुछ नेचुरल रिसोर्स यूज हुआ, उसके लिए हमने कोई पैसा नहीं दिया, वो हमको फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध है, गिफ्ट मिला है। जैसे माँ बाप प्यार से अपने बच्चों को गिफ्ट देते हैं, वैसे ही मदर अर्थ ने अपने बच्चों के लिए गिफ्ट दिया है।
और क्या एग्जाम्पल लें? से फॉर एग्जाम्पल हमने एक शर्ट खरीदी, एक शर्ट में कॉटन मान लीजिए यूज हुआ, तो कॉटन के लिए हमने कितना पैसा दिया? ठीक है, तो कोई भी बीज आज तक मानव ने नहीं बनाया, जितने भी बीज हैं वो सब नेचर में बने हैं, नेचर के द्वारा बने हैं, मानव का उसमें कोई योगदान नहीं है। बीज भी जमीन में अपने आप उगता ही है, हमने थोड़ा सा उसको ऑर्गेनाइज कर दिया। तो इस तरीके से जो कुछ भी मल्टीप्लाई हो रहा है वो नेचर में मल्टीप्लाई हो रहा है। तो यदि मैंने शर्ट का हजार रुपया दिया तो कॉटन के लिए मैंने कितना रुपया दिया? तो कॉटन फ्री ऑफ कॉस्ट है। एक किलो कॉटन मान लीजिए दो सौ रुपये में बिकता है, तो एक किलो कॉटन मान लीजिए पाँच सौ रुपये में बिकता है, जो भी रेट होगा। तो बेसिकली मैंने पाँच सौ रुपया कॉटन के लिए दिया, या कॉटन को मल्टीप्लाई करने में मानव श्रम जो लगा था, मानव श्रम के लिए पैसा दिया, कॉटन फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध है। कॉटन का उगना नेचर में हो रहा है। तो शर्ट कैसा मिला? शर्ट में जो मटेरियल लगा है वो नेचर से मिला है, उसके लिए हमने कुछ नहीं दिया। कहाँ पहुंचे? कहाँ पहुंचे? तो फिर आज तक आपने क्या खरीदा? कोई एक आइटम का नाम बताइए जो आपने खरीदी हो। कोई एक आइटम का नाम बताएं जो आपने खरीदा हो, वस्तु आपने खरीदी हो। हम्म, आप तो बोर्ड पे लिखवाए, बोले खरीदते हैं। बता भाई, आप लिखवाए थे खरीदते हैं, बोले हम वस्तु खरीदते हैं। हाँ जी, इस चर्चा से क्या समझ में आया? इस चर्चा से क्या समझ में आया है? एक लोहे का एटम हम बना सकते हैं, एक पानी की बूंद बना सकते हैं, एक बीज बना सकते हैं, एक सेल बना सकते हैं। हम बना कुछ नहीं सकते, जो है या तो उसको मल्टीप्लाई करते हैं या उसको यूज करते हैं।
अ, तो आपका सो मेरे को लगता है कि अ, अंडे या फिर चिकन या फिर मीट जो हम खाते हैं वो वो हम खरीद रहे हैं राइट?
हाँ हाँ, नहीं, वो भी नहीं खरीद रहे हैं। मुर्गी जब एक सेल नहीं बना, यदि हम आर्टिफिशियली सेल बनाए होते तो हम ब्लड बना लेते। आज भी जब किसी को ब्लड देते हैं तो कहाँ से देते हैं?
खुद से।
किसी दूसरे मानव से लेके देते हैं।
तो जब हम टिश्यू मल्टीप्लाई करते हैं, टिश्यू कल्चर करते हैं, तो टिश्यू में जो बेसिक टिश्यू है वो नेचर से ही लेते हैं, हम टिश्यू नहीं बना सकते। इसका मतलब है कि हम एक एटम नहीं बना सकते, हम एक सेल नहीं बना सकते, तो मुर्गी तो बहुत दूर की बात है। तो मुर्गी नेचर में है, हाँ हम मुर्गी खा सकते हैं। तो नेचर में जो है उसको आप यूज कर रहे हो।
तो अगर
हाँ, मुर्गी पालने में मानव श्रम लगा है, तो बेसिकली अंडा आपने पाँच रुपए का एक अंडा लिया तो पाँच रुपए मानव श्रम के लिए दिया, अंडा फ्री ऑफ कॉस्ट है, अंडा नेचर ने दिया, अंडा आप नहीं बना सकते, नींबू आप नहीं बना सकते। सारा टेक्नोलॉजी लगा के हम एक नींबू बना सके, हम एक आम बना सके, ऐसी कोई तरीका हमारे पास नहीं है, नेचर में उपलब्ध होता है।
तो अ, अब वो अंडा कैसे आया? वो वो मुर्गी के मेहनत
आप नहीं भी धरती पे थे तो भी अंडा था।
नहीं नहीं नहीं, अगर वो अंडा वो मुर्गी के मेहनत से आया, जो मुर्गी ने अंडा दिया।
हाँ, मुर्गी के मेहनत से आया।
सो इन दी एंड अगर हम बोल रहे हैं कि डीजल का कॉस्ट शून्य है, हमने जो भी नाइन्टी रुपीज हंड्रेड रुपीज दिए वो हमने human hard work human work के दिए, तो humans are also available in the nature. इंसान भी तो, मानव भी तो नेचर के अंदर अवेलेबल है।
नहीं नहीं, ये दोनों का सेंस पकड़ना है। सेंस ये है कि जब मैं कहता हूं कि मैंने कोई चीज खरीदी है तो खरीदने के साथ में क्या-क्या नोशन साथ में आ जाता है, केवल उस बात को पकड़ना है। तो जब मैं कहता हूं कि जैसे सपोज हम यहाँ बहुत सारा मिसयूज कर रहे हैं लाइट का, आपके पास एक गाड़ी है और पेट्रोल डाल के घुमाए जा रहे हैं, चिल कर रहे हैं, ठीक है, और कोई कहता है यार क्यों पेट्रोल खराब कर रहे हो, तो आप बोलते हो मैं पैसे देता हूं, तुमको क्या प्रॉब्लम है, मैंने पैसे दे के पेट्रोल खरीदा है, तुमको इसमें क्या प्रॉब्लम है। क्यों खरीदने से हमारे पास ये सेंस आता है कि मैंने वस्तु खरीदा है, जबकि सच्चाई ये पता चली कि वस्तु हम नहीं खरीदते हैं, वस्तु नेचर में उपलब्ध है और वो नेचर का श्रम है और हमारी कोई हैसियत नहीं है कि हम वस्तु बना सकें, है ना। तो केवल समझने की बात यह है कि जो खरीदने के साथ में नेगेटिव सेंस आया है उस सेंस को हम डिलीट कर सकें। खरीदने के साथ में क्या-क्या नेगेटिव सेंस आता है? खरीदने के साथ में जब मैं कहता हूं कि मैंने ये परचेज किया है,
सुपीरियॉरिटी को, मतलब सुपीरियॉरिटी,
क्या सुपीरियरिटी, एक सेंस, एक आ, क्या बोलेंगे, अधिकार संपन्नता, सेंस ऑफ पॉजिटिविटी, है ना, उस पर मेरा अधिकार है, मैं मिसयूज करूं चाहे कुछ भी करूं, वो मेरी चॉइस है।
हाँ,
तो इसका मतलब ये हुआ कि मैंने हजार एकड़ जमीन रख के छोड़ दिया है और दूसरे को घर बनाने के लिए जमीन उपलब्ध नहीं है, पर मैं कहता हूं कि मैंने पैसा दिया इसलिए मैंने खरीद ली है।
इसका मतलब है कि नेचर का जो रिसोर्स है, तो हमको जब ये ध्यान में आता है कि मैं एक एटम नहीं बना सकता, एक पानी की बूंद नहीं बना सकता, मैं एक सेल नहीं बना सकता, ठीक, और जो कुछ भी है नेचर में है और नेचर से मैंने लिया है, तो मटेरियल का मैंने कुछ भी पे नहीं किया है, केवल मटेरियल को ट्रांसफॉर्म किया है या शिफ्ट किया है। मटेरियल नेचर में है, उसका मैंने कुछ नहीं किया है। तो यदि ये क्लैरिटी मेरी बनती है, देखो मैं दूसरे तरीके से बताता हूँ, बैठिए एक दूसरे तरीके से समझते हैं। हम अहमदाबाद में रहते हैं और आपके एडमिशन के लिए आपको आपके पापा आपको ट्वेल्थ क्लास के बाद एडमिशन के लिए मुंबई ले जाते हैं और मुंबई में पापा के दोस्त का घर है, तो होटल में रुकने की बजाय दोस्त के घर में रुकते हैं, तीन चार दिन वहीं खाना खाते हैं, वहीं रहते हैं। तो जब आप अपने किसी रिलेशन में जाके किसी के घर पे रहते हो और जब आप होटल में रहते हो तो दोनों में क्या फ़र्क है? जब आप किसी रिलेशन में जाके रहते हो तो आप कैसे रहते हो, कैसे रहते हो, क्या क्या ख्याल रखते हो?
कि घर गंदा नहीं करना है, गिव घर गंदा नहीं करना है,
हम्म, हमारी वजह उसका घर गंदा नहीं हो, उसका कोई सामान मिसयूज नहीं हो, हमारी वजह से उसको कोई प्रॉब्लम नहीं हो, हम पैसे तो उसको दे नहीं सकते, चलो घर जा रहे हैं फ्रूट ही लेते जाएं, करते हैं कि नहीं करते हैं?
हाँ, ना, ना,
जब किसी के मेहमान के किसी के घर हम जाते हैं तो और कुछ नहीं, हम कम से कम फ्रूट ही ले जाएं, चलो कुछ गिफ्ट ही ले लें, ठीक। और जब जाते समय क्या करते हैं, जब उसके घर से वापस जा रहे होते हैं तो कैसा हमारा फीलिंग कैसा होता है?
थैंकफुलनेस,
थैंकफुलनेस। और क्या क्या बोल के आते हैं, आप भी अहमदाबाद आना, जब भी अहमदाबाद आओगे हमारे घर आना, है ना। और वाकई में वो अहमदाबाद आता है तो हम भी उसको वैसे ही ध्यान देने की कोशिश करते हैं जैसे उसने हमारे लिए किया था। एक शर्ट आपने बाजार से खरीदी और एक शर्ट आपकी गर्लफ्रेंड ने आपको गिफ्ट दिया है, दोनों में क्या फर्क होता है?
डर, डर।
हैं? हे यार, ये देखो, इनसे क्या क्या उम्मीद करोगे इनसे? मैंने तो बड़ा चूज करके एम्पायर एग्जाम्पल लिया था। क्या बोलूं, जिंदगी में सबसे ज्यादा प्यार किससे करते हो?
अपने आप से।
इसका कुछ नहीं हो सकता।
तो मेरे कहने का आशय ये था कि जब किसी से हम बहुत प्यार करते हैं और वो हमको कोई गिफ्ट देता है, वो मदर हो सकती है, गुरु हो सकता है, भाई हो सकता है, दोस्त हो सकता है, और एक शर्ट वो है जो मैं बाजार से लेके आता हूँ, दोनों को पहनता हूँ तो दोनों में क्या फर्क होता है? एक को पहनता हूँ तो उसमें उसके इमोशन याद आते हैं, है ना?
हाँ।
और बल्कि ऐसी चीजें पुरानी भी हो जाती हैं। अभी मेरे घर की बात है, आ, मेरा बेटा जब बहुत छोटा था, अभी 28 साल का कल हो गया, जब वो बहुत छोटा था तो एक प्लास्टिक की चेयर थी लाल रंग की, तो जब बहुत बहुत छोटा था तो उसके लिए एक चेयर खरीद के आई थी। तो अभी तो वो बड़ा हो गया है, अभी तो उस पर बैठ ही नहीं सकता है, इतना इतनी छोटी सी चेयर है, इतनी सी। तो मैंने कहा कि इसको डिस्पोज कर दो, अब इसका कोई काम नहीं है। मेरी वाइफ ने कहा नहीं, ये उसके बचपन की चेयर है, ये मैं रखूंगी। अब वो उसका बेटा कभी उस पर बैठा है, है वो प्लास्टिक ही। आज वो बेटे के कोई काम की नहीं है और बेटे को उससे कोई ज़्यादा मोह भी नहीं। एक छोटा तकिया था, इतना सा तकिया था, जब वो बहुत छोटा था तो उसके वो उसी के लिए यूज़ होता था, और उसको भी उस तकिए की ऐसी आदत थी, उठ के चलता था तो उसको बाजू में लेके चलता था। तो एक दिन वो सामान जब घर शिफ्ट किया तो वो तकिया भी मिल गया। तो मैंने कहा कि अब तो इसका कोई काम नहीं है। वो कहता नहीं नहीं इसको रखेंगे। <laughs> तो ये क्या चीज़ है, किसी वस्तु के साथ भी हमारा इमोशन जुड़ जाता है। तो मैं सिर्फ ये कहना चाहता था कि हमारे किसी दोस्त ने गिफ्ट दिया है, वो गिफ्ट, वो, वो शर्ट में भी हमको एक भाव नजर आता है, वो शर्ट भी हमारे लिए जिंदा हो जाती है, जबकि है तो कपड़ा ही। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब हम कहते हैं कि मैंने कोई सामान खरीदा है और जब ये पता चले कि मैंने कुछ भी नहीं खरीदा है, जैसे माँ-बाप अपने बच्चों के लिए अनकंडीशनली अपनी हैसियत से ज्यादा सामान उपलब्ध कराते हैं ताकि उनके बच्चे खुश रह सकें, उसी तरह से इस मदर अर्थ ने लाखों साल तैयारी की है, करोड़ों साल तैयारी की है, ताकि उसका बच्चा, मानव रूपी बच्चा इस पे प्रकट हो सके। कभी ये सोच के देखा कि इस नेचर को कैसे पता चल रहा, कैसे पता होगा कि उसको नींबू भी लगेगा, आम भी लगेगा, जाम भी लगेगा, रिंगण भी लगेगा, है ना, है ना, और खाखड़ा फाफड़ा, है ना, उसके लिए इतना सारा, इतने सारे औषधीय पौधे, इतने सारे फ्रूट प्लांट्स, इतने सारे फर्नीचर प्लांट्स, है ना, इतनी सारी वैरायटी। अकेले आम की 2200 वैरायटी है।
बाईस सौ, है ना? कैसे? अच्छा, आपको मेरे को कभी मैं डाटा पढ़ा था और मेरे याद रहता है, शायद मंगल का है। मंगल का डे और नाइट का टेम्परेचर में 432 डिग्री का फर्क है, 432 डिग्री। अब आप सोचिए कि हम इस प्लेनेट पे जिंदा हैं तो यदि इसका टेम्परेचर 70-80 डिग्री सेल्सियस हो जाए तो क्या होगा? सब खत्म। कैसे इस धरती का टेम्परेचर 50 डिग्री या minus fifty degree plus minus लगभग 90 डिग्री का वेरिएशन है, माइनस फोर्टी के आसपास के टेम्परेचर उपलब्ध हैं प्लेनेट पे, या लगभग प्लस फिफ्टी के टेम्परेचर उपलब्ध हैं, माइनस है ना लगभग 90 डिग्री टेम्परेचर ये शरीर झेल सकता है या इस पे आदमी सरवाइव कर सकता है। कैसे नेचर को ये पता होगा कि इस पे एक मानव आएगा जो इतने टेम्परेचर में ही सरवाइव कर सकता है, जिसको ऐसे फ्रूट्स की जरूरत है, जिसको ऐसे अनाज की जरूरत है, जिसको ऐसे हवा पानी, है ना। हमारे शरीर में जो पानी का रेशो है 70%, वही धरती पे पानी का रेशो है। ये सब कुछ कैसे सेट हुआ होगा? इसका मतलब क्या लगता है, कोई रिलेशन है कि नहीं है? कोई रिलेशन है कि नहीं है?
है।
जब हम उस रिलेशन को पहचान के चलते हैं तो हर चीज जिंदा हो जाती है, हर चीज जिंदा हो जाती है, है ना। तो यदि हमारा ध्यान इस बात पे जाता है, अभी तो सरकारी सामान हम कैसे यूज करते हैं, अपने अपने घर से घर से कचरा निकाला बाहर फेंक दिया, वो बाहर भी मेरा ही है, वो दूसरे का नहीं है, है ना, या वो सभी का है। तो दोस्तों मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं कि हम वस्तुएं खरीदते हैं क्या सही अर्थों में सारी वस्तुएं हमको free of cost mother earth से गिफ्ट मिलती है, जैसे एक माँ बाप अपने बच्चों के लिए प्यार से सब कुछ उपलब्ध कराते हैं अनकंडीशनली। ऐसा भाव होगा, ये समझ में आएगा तो हमारी फीलिंग्स में, हमारे थॉट्स में कोई चेंज आएगा कि नहीं आएगा? क्या आएगा? बोलो क्या आएगा? कुछ बदलेगा जिंदगी में कि नहीं बदलेगा?
एक सेंस ऑफ वननेस आएगा।
सेंस ऑफ वननेस आएगा, ग्रेटिट्यूड आएगा, वो खुशी आएगी, है ना।
हाँ।
पूरी नेचर जिंदा हो जाती है, है ना। हर जगह रिश्ता दिखाई देता है, हर जगह अपनापन दिखाई देता है। इसी का नाम खुशी है।
देखो, कहने वाले ने तो पहले कहा है कि सुंदरता बाहर नहीं, देखने वाले की आंखों में होती है, ऐसा सुना है हमने बहुत कुछ, लेकिन ऐसी बहुत सारी चीजें हमने सुनी है, और मेरी आंखों में वो सुंदरता कैसे पैदा होगी, है ना? हम जब दूसरे मानव को देखते हैं तो हमको शरीर दिखता है कि कोई रिश्ता दिखता है। इससे पता चलता है कि हमारी चेतना का स्तर कैसा है। दूसरे मानव को देखने से मेरे को गोरा, काला, मेल, फीमेल, है ना, बूढ़ा, जवान, हिंदुस्तानी या अमेरिकन, ऐसा दिखता है तो शरीर दिखता है। और दूसरे को देख के भी कोई अपनापन महसूस होता है, इसका मतलब मानव दिखता है। तो हमारा चेतना का स्तर हर किसी को देख के एक सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस फील होने लगे। किसी एक से प्यार करते हो तो कितनी खुशी मिलती है, सबसे प्यार हो जाएगा तो कितनी खुशी होगी, कितनी खुशी होगी। उसी का नाम स्टेट ऑफ माइंड है, उसी का नाम स्टेट ऑफ माइंड है। ये बात बच्चों के साथ हो सकती है कि नहीं? जितनी चर्चा मैंने आपसे की, ये क्लासरूम में हो सकती है, घर में हो सकती है। इसको समझना मुश्किल है क्या? केवल इतना भर होने से आदमी का आदमी के प्रति और वस्तुओं के प्रति सोचने का उसका जो भाव और विचार का स्तर है, भाव और विचार का स्तर बदल जाता है। तो हमारी क्वालिटी टाइम, क्वालिटी टाइम का मतलब है कि यदि मेरी मेरी भाव और विचार में क्वालिटी है तो मैं क्वालिटी वाला आदमी हूं, है ना। और यदि मेरे भाव और विचार में मलिनता है, मेरे भाव और विचार में नेगेटिविटी है, कंपैरिजन है, नेगेटिव कंपैरिजन है, है ना, तो, तो आप एक चलता फिरता समस्या का घर हैं और जिसके पास जाएंगे उसको बांटेंगे। ईगो है, बताइए, लिख डालिए इस चर्चा से क्या समझ में आया, इस चर्चा से क्या समझ में आया, लिख डालिए। ये लो, कई लोग तो रो ही रहे, ये देखो। <laughs> गुड, ये खुशी के आंसू हैं, जम के रो, खुशी के आंसू निकले, ये आदमी का श्रृंगार है। हाँ, इससे कम से कम पता चलता है कि वो सेंसिटिव है, संवेदनशील है, सच्चाई उसको छूती है। हाँ जी, लिख डालिए क्या समझ में आया, इस पूरी चर्चा से क्या समझ में आया।
हम जो लैंड बाय करते हैं तो वो जमीन खरीदते हैं, हाँ, तो उसका मूल्य दे रहे हैं, वो नेच
हम जो जमीन खरीदते हैं, हाँ हाँ, हम जो जमीन खरीदते हैं वो खरीदने के बाद मेरे पीछे पीछे चल के आ जाती है कि वहीं रहती है? वहीं रहती है। जमीन को पता है कि आपने खरीद लिया उसको? नहीं, जमीन वहीं रहती है। खरीदने का इतना ही मतलब है आपने उसको यूज करने का अधिकार खरीदा है कि जमीन खरीदा है।
यूज करने का अधिकार,
अक्ल होगी तब ना यूज कर पाओगे, पैसे से अकल आती नहीं है। तो ये जमीन ऐसे तमाम लोगों को मैं देखता हूं जिसमें एक पीढ़ी ने बहुत प्रॉपर्टी बनाई, अगली पीढ़ी उस प्रॉपर्टी के केस लड़ते हुए बिताती है, उनकी पूरी जिंदगी बेचारों की केस से वो झगड़े में जा रही है। तो इसका मतलब है कि यदि मेरे को पता होगा कि प्रॉपर्टी मैंने क्यों खरीदी है, इसका क्या उपयोग मेरे पास है, है ना, तो कोई मतलब है, नहीं तो आप प्रॉपर्टी नहीं खरीद रहे। आधी जिंदगी आदमी की पैसा कमाने में जाती है, आधी जिंदगी है ना उसको कोई कोई लूट मत ले और कोई कब्जा मत कर ले और, और बाकी उसको मिसयूज करने में जाती है। कुल मिला के मैं मेरे पूरी ताकत का उपयोग, मैं मेरे पूरी कल्पनाशीलता का उपयोग मटेरियल के लिए कर डालता हूँ। इसलिए मैंने कहा कि दिल्ली में 99% लोगों से पूछोगे तो ज़िंदगी में कुल क्या कमाया, तो एक फ्लैट, दो फ्लैट, तीसरे में वो फ्लैट, इतनी कहानी है। मकान अपना हो जाए, जिंदगी किराए पे रह जाए, ये ठीक है, या जिंदगी अपनी हो मकान किराए पे रह जाए, ये ठीक है।
जिंदगी अपनी हो,
जिंदगी अपनी हो मकान किराए पे रह जाए, किराए के मकान में बड़ा सुकून रहता है, हर साल नया मकान, है ना। और मकान भी अपना हो जाए, जिंदगी भी अच्छी हो जाए और अच्छा है, क्या दिक्कत है यदि आपको लगता है मकान अपना होने से कोई खास बात होती है। तो अभी स्थिति ये है, तो इसका मतलब है कि हमारी जिंदगी में क्या प्रायोरिटी है। जिंदगी समझ में नहीं आई तो मकान अपना हो जाए, इसी का नाम जिंदगी है। और बच्चा उसमें रहता नहीं है, वो कहीं और चल देता है, क्योंकि हमने सारी मेहनत इसी बात के लिए की है। कोई पेरेंट तभी सफल है, कोई पेरेंट उतना सफल है जितने ज़्यादा किलोमीटर बच्चा दूर चला जाए। और मैक्सिमम जो है इस धरती पे दूरी चौदह हज़ार बारह हज़ार किलोमीटर है, तो बच्चा अमेरिका में पहुंच जाए तो अधिकतम सफलता है। फिर बहुत गर्व से बताया कि हमारे बच्चे तो अमेरिका में सेटल्ड हैं। किसी ने पूछ दिया तुम्हारे पास क्या बचा, बोले उसकी चर्चा मत करो। तो सवाल इस बात का नहीं है कि बच्चे कहाँ सेटल्ड हैं, सवाल इस बात का है कि भाव रूप में क्या है। ना भाव बचा ना बच्चे बचे।
मतलब हम जो लैंड बाय करते हैं उसका अधिकार बाय करते हैं, वो
माइक,
लैंड बाय करते तो उसका अधिकार बाय करते।
हाँ, जो हमने खरीदा उसका अधिकार, यूज करने का अधिकार पाया है, तो ये भी नियम हो कि आप उसका क्या यूज करेंगे। केवल हजारों एकड़ जमीन आप खरीद के डाल देंगे, ऐसी कोई परमिशन नेचर आपको नहीं देती है।
घर या तो मकान बनाने के लिए है या फैक्ट्री लगाने के लिए है या कुछ और काम करने के लिए है। यदि आप केवल ज़मीन को खरीद के छोड़ देते हो, वो किसी को यू, किसी की ज़िंदगी का अधिकार आप छीन देते हो, है ना? इसलिए ये भी समझ में आया कि जमीनों से जो पैसा आया वो आपकी मेहनत का था नहीं। फिर आपको पता चलता है कि इसका क्या प्रमाण है। जमीनों का कितना भी पैसा आ जाए उससे आपको भीतर से कॉन्फिडेंस नहीं आता है। फिर आप दूसरों को बताने के लिए कि क्या करते हो तो पता चलता है कि आप कुछ और धंधा भी दिखाते हो।
तो हम मूल्य किसका पे करते हैं उसके ये केस में? जमीन की जब खरीदी होती है, मूल्य
जमीन का कोई मूल्य नहीं है, लेने वाले और देने वाले के बीच में है,
उसमें श्रम का कोई मूल्य नहीं आता।
उसमें कोई श्रम किया ही नहीं आपने, क्या श्रम किया?
हाँ वही।
पहले परंपरा थी, गाँव में कोई नया व्यक्ति रहने के लिए आता था तो उसको एक जमीन अलॉट कर देते थे, भाई तुम यहाँ रह लो, जमीन की कोई कीमत ही नहीं थी।
नहीं।
आज भी युगा कौन से अफ्रीकन कंट्रीज में, मेरे नाम याद नहीं है, वहाँ एक डॉलर में एक एकड़ जमीन आपको अस्सी साल की या पचास साल के लिए पे मिलती है। आप चले जाओ, वहाँ कोई जमीन यूज़ करने वाला नहीं है, वो पूरे पूरे संसार से बुला रहे लोगों को, आ जाओ हमारी ज़मीनें यूज़ करो। आप जाओगे, ज़मीन पे पैसा इन्वेस्ट करोगे, लोगों के लिए रोजगार क्रिएट करोगे, फ्री ऑफ कॉस्ट ज़मीन दे रहे हैं, जितनी चाहिए उतनी ले लो। तो ज़मीन की अपने आप में कोई वैल्यू नहीं, कोई कॉस्ट नहीं है, कोई उसकी कीमत आप तय नहीं कर सकते, वो अमूल्य है। इसलिए यह भी समझ में आता है, जो हमारा डिस्कशन में हम और जोड़ सकते हैं, कि फिर एक लीटर, फिर एक किलो लोहे की क्या कीमत है? एक किलो लोहे की कोई कीमत नहीं है, वो अमूल्य है। तो प्राकृतिक संसाधन अमूल्य है, हमारी कोई औकात नहीं है कि हम कोई चीज खरीद सकें। तो इस भ्रम से मुक्त हो जाइए कि हम कोई चीज खरीद सकते हैं। नेचर में है, आप नेचर को यूज करते हो तो आदमी ज्यादा ऋणी होके मरना चाहेगा कि कम ऋणी होके मरना चाहेगा? यदि समझ में आएगा, इसलिए सूत्र है, सदुपयोग ही सुख है, दुरुपयोग ही दुख है। तो कम कम यूज करना, ज्यादा उपयोगिता डिलीवर करना, ये आदमी का बड़प्पन है। ज्यादा साधन यूज करना, कम उपयोगिता के साथ होना, ये गरीबी है। और अभी हम इतने मानसिक रूप से गमी, गरीब हैं कि जिसने ज्यादा साधन का दुरुपयोग किया उसको हम बड़ा आदमी मानते हैं। तुम डिलीवर क्या किए वो बताओ। तो आदमी पद से बड़ा, आईएएस होने से आप बड़े नहीं हो गए, आप मंत्री होने से बड़े नहीं हो गए, उस पद पे बैठ के आपने डिलीवर क्या किया ये बताओ। क्योंकि जनता में कोई अकल नहीं है, हम में कोई अकल नहीं है, हमारी कोई क्लैरिटी नहीं है। हम तो किसी की गाड़ी को देख के बेहोश हो जाते हैं, किसी का मकान देख के बेहोश हो जाते हैं, किसी के कपड़े देख के बेहोश हो जाते हैं, तो क्या उस पर बात करेंगे? आँख में आँख डाल के जब पहली बार ठीक से बात करोगे तो आदमी को समझ में आता है कि यार हाथ में कुछ नहीं आया।
ये डिस्कशन से फाइनली ये निकल के आता है, इसको समराइज कर दूं, देखो फाइनली क्या सम निकल के आया। फाइनली ये निकल के आया, इसका मतलब ये समझ में आया कि यदि मानव को जीना आ गया, समाधान से सुखी होना आ गया, तो पता चला मानव की मानव की मानव की भावनात्मक आवश्यकता असीम है, इसमें कोई गलती नहीं है। मानव की भावनात्मक आवश्यकता, विश्वास, सम्मान, स्नेह, सुख, शांति, मानव की भावनात्मक आवश्यकता असीम है। और कैसे पूरी होती है? समझण बराबर, समझण बराबर सुख, शांति, संतोष, आनंद, इससे ज्यादा शब्द आपके पास नहीं है। तो कुल मिला के समझण बराबर भाव है, समझण से भाव है। और खुशी की बात यह है, हर मानव में समझने की क्षमता असीम है। तो असीम आवश्यकता के लिए असीम क्षमता पहले से मौजूद है, इसलिए हर मानव निरंतर सुखपूर्वक जी सकता है। इसमें कोई कमी है तो बताइए। मानव की भावनात्मक आवश्यकता असीम है, समझण बराबर सुख, शांति, संतोष, आनंद बराबर भाव। हर मानव में, हर मानव में समझने की क्षमता, हर मानव में समझने की क्षमता असीम है, इसलिए हर मानव समझ सकता है, निरंतर सुखपूर्वक जी सकता है। तो उसकी भावनात्मक आवश्यकता पूरी हो गई। मेरी भावनात्मक आवश्यकता पूरी हो गई तो मेरी पत्नी की यदि कमी है तो मैं उसके लिए सहयोगी हो सकता हूँ, मेरे बच्चे के लिए सहयोगी हो सकता हूँ, मेरी मदर के लिए भी हो सकता हूँ, मेरे दोस्त के लिए भी हो सकता हूँ, दुनिया के लिए भी हो सकता हूँ। तो मेरे रिलेशन पे मेरा अधिकार आ गया, संबंध में तृप्तिपूर्वक जिया जा सकता है, ये मेरे अधिकार में आ गया। जैसे मैं गाड़ी बढ़िया चला सकता हूँ, ऐसे मैं संबंध भी बढ़िया चला सकता हूँ।
ये कॉन्फिडेंस आने की जरूरत है ना, है ना? तो ये कॉन्फिडेंस बिल्कुल ऐसे ही आता है कि जैसे मैं शानदार गाड़ी चला सकता हूँ, शानदार मकान बना सकता हूँ, शानदार बिजनेस चला सकता हूँ, ऐसे शानदार संबंध भी चला सकता हूँ। ये भी एक साइंस है, ये भी एक, है ना, सीखने लायक काम है। एक बात पूरी हो गई। दूसरी बात समझ में आया कि मानव की, मानव की भौतिक आवश्यकता निश्चित है। कैसे? एक आदमी रोज कितना अनाज खाता है? तो 400 ग्राम बोलते हैं, एक केजी मान लो, डबल कर दिया, एक KG into three sixty five days into eighty years, और पहले चला गया तो बचेगा। कोरोना बीच में आ गया तो क्या करोगे? कुछ और आ गया तो कुल मिला के 320 क्विंटल के आसपास बनता है, कम ज्यादा है ना, कैलकुलेट करके देख लेना, कोई गलती होगी तो। और 320 क्विंटल चाहिए 80 साल में, तो कितनी जमीन होने से 80 साल में 320 क्विंटल पैदा हो जाएगा? ये निकालने जाते हैं तो पता चलता है कि वन टेंथ ऑफ एकड़ में हो जाता है। अभी भी पूरे देश में, पूरे भारत में जितनी जनसंख्या है, एक आदमी के पीछे एक एकड़ जमीन आती है। आज भी भारत में जितना अनाज पैदा होता है वो भारत की आवश्यकता से ज़्यादा होता है, जिसमें से कि मिसयूज और मिसमैनेजमेंट लार्ज स्केल पे होता है। और अभी देश में अनाज पैदा करने वाला वर्ग गरीब है, टेक्निकली और फाइनेंशियली कमजोर है, है ना। जो सक्षम वर्ग है वो नॉन प्रोडक्टिव है और जो कमजोर वर्ग है वो प्रोडक्शन दे रहा है। यदि ये सक्षम वर्ग प्रोडक्शन में जाएगा तो प्रोडक्शन पहले से ज़्यादा होगा कि कम होगा? इससे ये समझ में आता है कि खाने पीने की इंडिया की इतनी ताकत है कि पूरे एशिया को खिला दे, इतनी ताकत है, इतनी कैपेसिटी है जो कि अभी यूज नहीं हो रही है, है ना। यदि कपड़े की बात करें तो एक साल में हम कितने कपड़े नए खरीद सकते हैं? लड़के लोग बता सकते हैं कि हम एक साल में कितने जोड़ी कपड़े नए खरीदते हैं? हैं? चार। कितने नया खरीदते हो? चार, मान लो दस, ठीक है। बहनों से पूछूं कि नहीं? बीस साल में आज तक किसी शिविर में बहनों ने अलाउ ही नहीं किया है कि इस क्वेश्चन पे, इस क्वेश्चन पे बात नहीं करोगे आप।
अपने अपने घरों को देखें, पर हेड से डिवाइड करें, स्क्वायर फीट एरिया पर हेड निकालें। अपने अपने घरों को देखें, square feet area per head निकालें, कितना स्क्वायर फीट आ रहा है? हम्म, 2000। हाँ जी, स्क्वायर फीट एरिया निकालें। अपने घर में आपका मान लीजिए टू बी एच के फ्लैट है, कितने फीट का रहता है? 1000 स्क्वायर फीट, 1200 स्क्वायर फीट। 4 लोग रहते हैं तो एक के हिस्से में कितना आया? चार तीन बारह, लगभग 300 स्क्वायर फीट। तो शहरों में पर हेड स्क्वायर फीट एरिया 300 से 400 स्क्वायर फीट एरिया आता है, गाँव में ये 1000 से 2000 आता है। तो शहरों में काफ़ी गरीबी है और बंबई में और गरीबी है। तो ऐसे आप देखोगे तो सही अर्थों में यदि आपको पड़ोसी को चमकाना नहीं है, यदि आपको पड़ोसी को चमकाना नहीं है तो जितने कपड़े अभी घर में रखे हैं इस पूरी शरीर यात्रा में और खरीदना पड़ेगा कि वो भी ज़्यादा हैं? कितने लोगों को लगता है कि वो भी ज़्यादा हैं? ठीक, जब ऐसा समझ में आता है तो एक एक शिविर में लोग ना लाखों कमाते हैं और कई लोग करोड़ों कमा लेते हैं। कैसे? कैसे? अभी ऐसा लग रहा है कि ये गाड़ी पुरानी हो गई है, इसको बदल देना चाहिए। और बदलने का तो आदमी और भी बहुत कुछ सोच रहा होता है, कह नहीं पाता है। <laughs> क्या बात। तो जितने जैसे कपड़े आज आपके पास हैं, जैसा मकान आज आपके पास है, जैसी गाड़ी आज आपके पास है, शायद इस शरीर यात्रा में लंबे समय तक आपको सामानों की जरूरत नहीं है या बहुत सामान की जरूरत आपको नहीं है। तो कितनी एनर्जी बच जाती है, है ना। और यदि सामान से आपका बहुत ज़्यादा चिपकाव नहीं है तो उसी सामान को आप 10 मिनट में खरीदते हो। यदि सामान के साथ आपका बहुत ज़्यादा मोह है तो पता चले एक साड़ी के चक्कर में पूरा दिन। अधिकांश हस्बैंड अपनी पत्नियों के साथ शॉपिंग पे जाना नहीं चाहते, क्योंकि उसको इतना घुमाती है, इतना घुमाती है, इतना घुमाती है, वो तंग आता है, यार जो लेना है ले ले। हस्बैंड के भी कुछ प्रॉब्लम होंगे, मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि वाइफ के प्रॉब्लम होते हैं, है ना। तो इसका मतलब है कि देखो, फिजिकल लेवल के डिसीजन लेने में कम से कम समय लगे और जीवन के भाव, भाव के लेवल पे अधिक से अधिक समय लगे, ये न्याय है।
तो इससे ये पता चला कि मानव की भौतिक आवश्यकताएं निश्चित हैं, इस अर्थ में सीमित हैं, इस अर्थ में सीमित हैं, निश्चित हैं, इस अर्थ में सीमित हैं। और यह भी पता चला कि हर मानव में, हर मानव में आवश्यकता से अधिक उत्पादन की क्षमता है। कैसे? हर मानव में आवश्यकता से अधिक उत्पादन करने की क्षमता है। कैसे? कैसे? एक महिला घर में, महिला या पुरुष घर में जितना खाना बना सकता है सारा वो खा सकता है। एक आदमी खेत में जितना पैदा कर सकता है सारा वो यूज कर सकता है। एक आदमी फैक्ट्री में जितना प्रोड्यूस कर सकता है वो ऑटोमेशन ऊपर से आ गया। आज भी, आज भी हमारे पास वस्तुएं ज़्यादा हैं, बल्कि हम बार-बार मार्केट को गति देने के लिए लोगों को पैसा दो ताकि लोग वस्तुएं खरीदें, ताकि इकोनॉमी चले, है ना, ऐसी बहुत सारी बातें हम सुनते हैं। तो इससे पता चलता है कि मानव की उत्पादन करने की क्षमता ज़्यादा है, कंज्यूम करने की क्षमता उसकी कम है। कितना खाएगा? वही दो रोटी सुबह शाम। कितना पहनेगा? वही एक जोड़ी कपड़ा एक बार में पहनेगा, एक बार में दस तो पहन नहीं सकता। तो धीरे से हमारी ये क्लैरिटी बनती है कि हर मानव में आवश्यकता से अधिक उत्पादन करने की क्षमता है, इसलिए हर परिवार, इसलिए हर परिवार समृद्धि पूर्वक जी सकता है। समृद्धि का मतलब है अभाव का अभाव। समृद्धि पूर्वक जी सकता है। सभी की सभी इच्छाएं पूरी हो सकती हैं, सभी की सभी आवश्यकताएं पूरी हो सकती है, इसलिए सभी सफल हो सकते हैं, सभी सफल हो सकते हैं। ऐसा ही डिजाइन है नेचर का। कोई गरीबी नहीं है नेचर में। सभी समझ सकते हैं, सभी सुखी हो सकते हैं, समझपूर्वक अपनी आवश्यकताओं को पहचान सकते हैं और अपने भाव और विचार की स्थिरता के साथ अपनी फिजिकल नीड्स को पहचान सकते हैं। हर मानव में आवश्यकता से अधिक उत्पादन की क्षमता है। प्रकृति में पर्याप्त साधन उपलब्ध है, कोई कमी नहीं है, समझदारी से चलेंगे तो। तो इससे समझ में आता है ये कुछ जिंदगी में कुछ भी इनसिक्योरिटी की जगह ही नहीं है। जिंदगी बहुत आराम का काम है, स्टेबिलिटी के साथ में समझना और स्टेबिलिटी के साथ में जीना। क्या समझ में आया इस चर्चा से? क्या समझ में आया? लिख डालिए, इस चर्चा से क्या समझ में आया। पहले हम क्या मानते थे, क्या सामने आया, क्या हमको एजुकेशन में पढ़ा रहे।
माइक।
एक uh, सवाल है। I am not an expert in this, मैं मैरिड नहीं हूँ तो मैं जानता नहीं हूँ, but I come across a lot of friends of mine who are married या रिलेशनशिप में हैं, एंड ये एक चीज़ है जो बहुत मेरे को अम्यूजिंग uh, लगती है, is the fact that a lot of people are confused between loving someone and loving the idea of loving someone. So that is a very big confusion that a lot of, not just my friends, a lot of people here also might be having. So, uh, अगर uh, किसी को प्यार करना और uh, नहीं नहीं पता हिंदी में।
हिंदी में बोलो। किसी को प्यार करना और किसी को प्यार करने की कल्पना करना, ये सारा फिल्में देख देख के ना बहुत प्रॉब्लम हो गया। वो फिल्मी आइडिया है सबके पास। और देखो, मैं दूसरी एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहता हूं। घर में अपनों से वो, घर में अपनों से उस गहराई वाला प्यार मिला ही नहीं है कि उस प्यार की जो भूख है, वो जो प्यार की भूख है जो घर में पूरी नहीं हुई और बाहर कोई अप्रिशिएट कर देता है, वो मेरे को समझता है। तो आवश्यकता इस बात की है कि यदि परिवार में कोई भाव और विचार में स्थिरता होगी तो परिवार में एक दूसरे से इतना प्यार मिल जाएगा कि वो आइडिया ऑफ लविंग की आवश्यकता नहीं रहेगी। अभी घर में हमको प्यार नहीं मिल पा रहा है, घर में जीना नहीं हो रहा है, तो हम बाहर किसी के साथ जीने की तलाश में हैं। आपकी बात ठीक है, उसमें दम है, क्योंकि ऐसा कोई मंच ही नहीं है जहां हम ठीक से बात कर सकें। हमारे पास कोई मंच नहीं है जहां हम खुल के सेक्स पे बात कर सकें, जहां हम खुल जिन चीजों में हमारी फसावट है, जहां हमारे प्यार पे बात कर सकें, गेज पे बात कर सकें, लेस्बियंस पे बात कर, जहां हमारी फसावट है उस पे बात करने का हमारे पास कोई मंच नहीं है। क्यों शादी करना है, हम इस पे बात कर सकें। ऊपर ऊपर की बातें करने के लिए हमारे पास बहुत सा, या फिर हमारे यूट्यूब से क्या क्या कचरा देखेंगे पता नहीं, ऐसी बात। तो आवश्यकता इस बात की है कि क्लैरिटी के साथ बात, समाज का मतलब ही ये है कि सभी परिवारों के लिए क्लैरिटी से बात करने का कोई मंच हो, ऐसे लोग हमारे पास उपलब्ध हों जिनके साथ हम बात कर सकें और हमको कोई खतरा ना हो। अभी तो किसी से अपनी पर्सनल चीजों को शेयर करने में भी हमको डर लगता है ना, आदमी मिसयूज कर लेगा, और गलत नहीं है। इसलिए किसी की समाज की गरीबी ये है, किसी भी समाज की गरीबी ये है कि उसके बीच में ऐसे लोग ही लोग ही मौजूद नहीं हैं जिनको देख के आदमी होने का गर्व हम पैदा, हम हमारे भीतर पैदा हो कि यार आदमी ऐसी चीज होती है। हमारे पास इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, आदमी भर नहीं है हमारे पास।
तो इसको कल्टीवेट करने की ज़रूरत है। कल तक इंजीनियर डॉक्टर भी नहीं थे, आज हो गए हैं, अच्छी बात है। अब उसकी कमी लग रही है, उसको पूरा कर लेंगे। हाँ जी, लिख डालिए क्या समझ में आया, इस चर्चा से क्या समझ में आया, लिख डालिए। हाँ जी।
अ, अभी तक जो समझा और जो मुझे समझ आ रहा है उससे हमने अभी एक डिस्कशन किया था, उसमें ये था कि हम कोई मूल वस्तु का पैसा नहीं देते हैं, हम उसके पीछे जो एफर्ट्स लगते हैं उसका ही पैसा देते हैं। तो अगर हम उसको
इसलिए इसलिए इंग्लिश में अच्छा शब्द है एक्सचेंज।
यस, एक्सचेंज,
हम केवल श्रम एक्सचेंज करते हैं।
यस। तो अगर हम उसको उस एंगल से देखें कि हम नब्बे रुपये डीजल का नहीं, हम नब्बे रुपये उन लोगों को दे रहे हैं जो वो निकालने के लिए मदद कर रहे हैं, तो वो रिलेट वहाँ हो जाता है कि एक सेल जब टिश्यू की मदद करता है, मतलब एक सेल जब टिश्यू फॉर्म होता है तो पूरा मतलब पूरा सिस्टम चलाता है। तो उसी तरह से हम नब्बे रुपये जो दे रहे हैं वो, वो नब्बे रुपये जिन लोगों ने वो एफर्ट किया था उन सभी का घर चला रहे हैं।
बहुत बढ़िया,
और हमें आदमी की ज़रूरत है, इंसान की ज़रूरत है, रिश्तों की ज़रूरत है, बाकी सारी चीज़ें अपने आप हो जाएंगी।
बहुत बढ़िया, गुड। हाँ जी, और
हेलो सर, मेरा नाम परम है। अ, मैं गांधीनगर से आया हूँ और अभी एमबीए परस्यू कर रहा हूँ। तो अभी तक लग रहा था कि हमारे पास जो भी चीज़ें वो कम पड़ रही है और उसको अ, उसको बढ़ाना है। लाइक फॉर एग्जांपल क्लोथ्स है तो ऐसा लगता है कि अभी ये पुराने हो गए, निकालो नए लाओ। फिर जैसे आपने अ, गेहूं का और अ, जो अनाज का बात किया कि वो भी पर हेड तो बहुत ज़्यादा नहीं है, बट हम वेस्ट ज़्यादा करते हैं और कोई चीज़ नहीं लेने की भी ज़रूरत नहीं, जो है उससे भी काम हो सकता है। Thank you sir.
इससे क्या होगा?
सर इससे ये होगा कि कुछ नई चीज़ें लाने की टेंशन नहीं रहेगी माइंड में।
इससे ये होगा, देखिए यदि एक फादर होते हुए, एक मदर होते हुए मेरा स्टेट ऑफ माइंड हमेशा दूसरों के साथ नेगेटिवली कंपैरिजन में लगा हुआ है, किसी को देख के मैं अपने आप को इन्फीरियर फील करता हूँ, मेरे भीतर इनसिक्योरिटी है, है ना, फिजिकल चीज़ों को लेके मैं कंपैरिजन मोड में हूँ, तो मेरा स्टेट ऑफ माइंड कैसा होगा? ऐसे स्टेट ऑफ माइंड के साथ मैं अपने हस्बैंड के साथ हूँ या अपने बच्चों के साथ हूँ या किसी के भी साथ हूँ, ऐसा स्टेट ऑफ माइंड स्टेबल होगा कि अनस्टेबल होगा? ये अनस्टेबिलिटी लगातार मेरे आसपास के वातावरण में फैलेगी और लगातार उधर से भी रिएक्शंस आएंगे। तो जब हम एक स्टेबल स्टेट ऑफ माइंड की बात कर रहे हैं तो एक एक जगह क्लियर होती जाए, क्लैरिटी आती जाए। क्लैरिटी ही कॉन्फिडेंस है, क्लैरिटी ही कॉन्फिडेंस है। तो हर डायमेंशन में, हर आयाम में मेरे को क्लैरिटी आ जाए तो मैं बहुत आराम में आ जाता हूं।
मैं आराम में आ गया तो जो भी मेरे से मिलता है, जिसके साथ भी मैं उठता बैठता हूँ, वो ये फील कर पाता है कि नहीं यार इसके साथ बैठ के आराम मिलता है।
मतलब वो सर कपड़े और वो सब जो चीज़ें हैं, जो भौतिक चीज़ों की जो आप बात करते हैं दो दिन से, तो वो सिर्फ बाहर से ही है ना, वो शरीर से है, मन से तो हम सभी सही है ना।
हाँ, वो मेरी जरूरत है, जीने का पर्पस नहीं है, पर्पस कुछ और है, वो खुशी नहीं है, अच्छा लगना है, खुशी कहीं और है, सुख कहीं और है, वो दरवाजा ठीक से खुल जाए। वो अभी इस शिविर में ठीक से खुला नहीं है क्योंकि उतना टाइम हमारे पास था नहीं, है ना। फ्यूचर में कभी मिलेंगे तब उससे बात करेंगे। हाँ जी, Good, बोलिए।
Yes thank you sir.
भैया हम ये सीख पाए, अभी तक ऐसा था मन में कि हमने कुछ किया, कोई भी मटेरियलिस्टिक चीज़ बनी, उससे हमको ईगो था, अहंकार था, घमंड था कि ये हमने कुछ किया हुआ है।
हाँ, ईगो, ईगो, हम्म हम्म,
अब पता चल रहा है कि हमने कुछ नहीं, नेचर की देन ही है।
बस
ये हमने इसमें सीखा, उससे हमको हाँ।
नॉर्मल हो जाने की जरूरत है, है ना, नॉर्मल होने की जरूरत है। अभी हम नॉर्मल नहीं है, एबनॉर्मल है।
तो उसकी वजह से हमको नेचर की इम्पोर्टेंस पता चली और जो हम उसका मिसयूज़ करते हैं वो अब हम कम कर सकते हैं उसकी वजह से।
हाँ, बढ़िया। हाँ जी, और कुछ
मंथन जानी सर फ्रॉम भावनगर। अभी आपने बोला कि भारतीय समाज में लेस्बियन गे सेक्स मैरिज ये सब, भारतीय समाज में लेस्बियन गे सेक्स मैरिज और ये सब टॉपिक है, उसके बारे में हम डिस्कशन कर सके ऐसा कोई मंच नहीं है।
है?
तो मैं पिछले आठ दस सालों से एक डायरी लिख रहा हूँ, कभी-कभी टाइम मिलता है तो लिखता हूँ, शौक है। उसमें मैंने लिखा है कि हमने मंदिर बना दिए, मस्जिद बना दिए, गुरुद्वारा बना दिए, लेकिन अभी हमारे समाज को ऐसे ध्यान मंदिरों की जरूरत है जहां जाके इंसान अपने तन के नहीं मन के कपड़े उतार सके।
यही है, कपड़े उतर रहे कि नहीं? आठ में, आठ दिन में देखना कैसे उतरेंगे।
<laughs>
अभी थोड़े कम उतारे हैं <laughs> और फिर अपन काफी आराम में आ जाते हैं।
मतलब नहीं, मतलब कोई ऐसी जगह हो।
ठीक बात है, ऐसी जगह का मतलब ही, ऐसी जगह एजुकेशन ही है। बीस साल और क्या वहां बाहर झोंकना है?
हाँ।
क्यों रोज जाते हैं छह घंटे के लिए? पैसे भी देते हैं, जिंदगी भी देते हैं। तो एजु कैसे बीस साल में क्या दिया जाए कि किसी बाबा की जरूरत ना पड़े।
बराबर।
अभी स्वस्थ रहना है रामदेव बाबा, मन की शांति दूसरा बाबा, बच्चा चाहिए तीसरा बाबा, नौकरी चाहिए चौथा बाबा, प्रमोशन चाहिए पांचवा बाबा। अरे तो बीस साल में क्या किए थे भाई?
<laughs>
तो मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूं कि सारा ये सब प्रौढ़ शिक्षा कार्यक्रम है, एडल्ट एजुकेशन है। आवश्यकता इस बात की है कि जो मेरे एजुकेशन का टाइम था उसमें समझने समझाने का काम पूरा हो जाए। तो फाइनली एजुकेशन में क्या चेंज किया जाए कि जिंदगी मिल जाए,
हाँ होता है। हम्म।
वही मंदिर है, नया मंदिर नहीं बनाना है। हाँ जी,
नहीं, मन, मंदिर तो एक वर्ड है, एक जगह की बात है वैसा।
हाँ, मतलब मैं भी वही कह रहा हूं कि सारे शिक्षा के मंदिर ही हैं, वहां आदमी ही बनाने का काम हो।
हाँ। हम्म। हम्म।
बढ़िया, और बोलिए।
अ, हमने जैसे डिस्कशन किया कि ये सब नेचर से मिलता है और कोई भी चीज़ हम खरीदते हैं तो मटेरियल का पैसा नहीं, लेकिन जो लेबर होते हैं उसको पैस उसके लिए हम पैसा देते। तो हमारा भाव नेचर के प्रति और लेबर के प्रति भाव भी बढ़ेगा और खुश भी रहेंगे।
बहुत बढ़िया। देखो, अभी के बच्चों को ये लगता है कि सब कुछ एटीएम से मिलता है और मॉल में मिलता है। कार्ड और मॉल दो ही का रिलेशन है। अभी समझ में आएगा कि किसी ने प्रोडक्शन किया है इसलिए चीजें मिल जाती हैं कि पैसे से मिल जाती हैं। किसी ने प्रोडक्शन किया है इसलिए मिल जाती है। यदि ये क्लैरिटी होगी तो आदमी दूसरे के श्रम का सम्मान कर पाएगा। हमारी प्रॉब्लम हमारा खुद का ईगो है, है ना। तो जैसे जैसे हमको रियलिटी से आमना सामना होगा, ये ईगो के कपड़े उतर जाएंगे, मैं एक नॉर्मल इंसान, बढ़िया इंसान हो जाऊंगा। तो इसका मतलब है कि मैं कैसे सरल हो जाऊं, मैं कैसे सहज हो जाऊं, मैं आराम में आ जाऊं और दूसरे को भी आराम में ला सकूं। धन्यवाद, नमस्कार।